ताज़ा खबरों के लिए हमारे RRC के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए।
जिला परिषद के आरक्षण के मुद्दे पर न्यायालय में याचिका दाखिल की गई थी। इसके संदर्भ में अपना पक्ष रखने के लिए राज्य सरकार ने एक महीने का समय मांगा है, जिसे देखते हुए अगली सुनवाई 17 नवंबर को रखी गई है, जिस पर सभी का ध्यान लगा हुआ है। जिला परिषद के आरक्षण के मुद्दे पर न्यायालय में याचिका दाखिल की गई थी। अब भंडारा और गोंदिया की याचिकाएं भी हाई कोर्ट में दाखिल की गई है। इसके संदर्भ में अपना पक्ष रखने के लिए राज्य सरकार ने एक महीने का समय मांगा है, जिसके कारण जिला परिषद के आरक्षण के संदर्भ में अगली सुनवाई के लिए 17 नवंबर की तारीख दी गई है। धुलिया, नंदुरबार, वाशिम और अकोला इन चारों जिला परिषद के चुनाव के लिए जुलाई 2019 में कार्यक्रम घोषित किया गया था, परंतु आरक्षण 50 प्रतिशत से अधिक होने के कारण मुंबई उच्च न्यायालय की औरंगाबाद खंडपीठ में याचिका दाखिल की गई थी। इसी के साथ नागपुर खंडपीठ में भी एक याचिका दाखिल की गई थी। न्यायालय ने याचिका को दाखिल करते हुए चुनाव रद्द कर दिया था। इसी तरह राज्य सरकार ने आरक्षण में बदलकर चुनाव लेने के लिए शपथ पत्र दाखिल किया था। इसके अलावा ओबीसी की जनसंख्या के अनुसार आरक्षण निकालने के आदेश दिए थे। इस दौरान याचिकाकर्ताओं ने सर्वोच्च न्यायालय में दौड़ लगाई थी, जिसके कारण उच्च न्यायालय ने ओबीसी जनसंख्या के अनुसार आरक्षण घोषित करने के आदेश राज्य सरकार को दिए थे, परंतु राज्य सरकार ने समय के भीतर जानकारी प्रस्तुत नहीं कर पाई थी। फलस्वरूप राज्य सरकार द्वारा निकाला गया आदेश रद्द करने की नौबत आई थी। सर्वोच्च न्यायालय ने पुराने आरक्षण के अनुसार चुनाव लेने के आदेश राज्य चुनाव आयोग को दिए थे, परंतु यह प्रक्रिया न्यायालय के आदेश के अधीन रहकर की गई थी। उसके बाद आरक्षण के मुद्दे पर 8 फरवरी को सर्वोच्च न्यायालय में सुनवाई की गई थी, परंतु कोरोना के कारण सुनवाई लंबित हो गई थी। भंडारा और गोंदिया जिला परिषद के चुनाव भी घोषित हुए थे, परंतु कोरोना के कारण दोनों जिला परिषद के ऊपर प्रशासक की नियुक्ति की गई थी। इन दोनों जिलों का आरक्षण भी 50 प्रतिशत के भीतर लाया जाए, इस प्रकार की याचिका मुंबई उच्च न्यायालय में दाखिल की गई है। इस याचिका को अब सर्वोच्च न्यायालय में भेजा गया है। इसके संदर्भ में सर्वोच्च न्यायालय ने ऑनलाइन कामकाज हुआ है। इन दोनों जिला परिषद के संदर्भ में अपनी बात रखने के लिए शासन ने एक महीने का समय मांगा है, जिसके कारण अब छह जिला परिषद के आरक्षण के संदर्भ में 17 नवंबर को एकत्रित सुनवाई होगी, जिसकी ओर सभी का ध्यान लगा हुआ है।